तो अंकल ये घर मुझे पसंद आ चुका है, डील फाइनल कर दो। तो गाइस सर अभी आप देख सकते हो सुबह सुबह हम आ चुके हैं खतरनाक सा नया नया घर खरीदने, और अभी ये घर मुझे बिल्कुल पसंद भी आ चुका है। तो बताओ अंकल कितने का घर है ये? अभी के अभी सारे पैसे दे देता हूँ।
हाँ सर अभी लीजिए, अभी मैं आपको बता देता हूँ। सर इस घर को खरीदने के आपके लगेंगे टोटल 100 मिलियन डॉलर्स। रुक जाओ रुक जाओ, आपके लिए डिस्काउंट 90 मिलियन डॉलर्स।
क्या 90 मिलियन?
हाँ सर सिर्फ 90 मिलियन।
सिर्फ 90 मिलियन? अरे पागल हो गया क्या, इस घर के 90 मिलियन कौन देगा?
अरे सर सारे के सारे लॉस सैंटोस वासी तैयार है देने के लिए। आपके पास कितने पैसे हैं?
मेरे पास, मेरे पास तो पंद्रह हजार रुपए हैं।
क्या पंद्रह हजार? पंद्रह हजार में तो तुम्हें ये कैक्टस का पेड़ भी नहीं मिलेगा, निकल जाओ यहाँ से।
अरे ऐसा क्या बोल रहे हो, थोड़ा डिस्काउंट दे दो ना।
अरे जा तो यहाँ से, पुलिस को बुलाऊं। मुझे पहले ही समझ जाना चाहिए था तुम्हारे कपड़े और तुम्हारी ये पिंक कलर की गाड़ी को देखकर।
ए राम प्यारी को कुछ मत बोल, ये गाड़ी बहुत ही प्यारी है। चलो फटाफट से इधर से निकल लेते हैं। ये अंकल तो बिल्कुल भी अच्छे नहीं है, ये इस घर को मुझे पंद्रह हजार में दे ही नहीं रहे। पर गाइस इस घर में ये खतरनाक खतरनाक गाड़ियां भी साथ में मिल रही थी, लैम्बोर्गिनी, मर्सिडीज, जी वैगन, बहुत सारी गाड़ियां हमें मिल रही थी। पर ये सही में बहुत ही ज्यादा महंगा घर है।
पता नहीं कहां कहां से आ जाते हैं गरीब लोग।
रुक जाओ, अब मुझे बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ चुका है, मैं इस अंकल को नहीं छोड़ने वाला। अंकल
मुझे मारोगे? मैं पुलिस को बताऊंगा।
नहीं, मैं आपको मारने नहीं वाला, मेरी बात सुन लो, आज मैं कैसे भी करके ये घर खरीद के रहूंगा।
हाँ हाँ तुम खरीद सकते हो, अभी जाके सो जाओ, फिर सपने में खरीदना। ओ नहीं, तुम तो सपने में भी गरीब होगे।
अरे अंकल मुझे गुस्सा मत दिलाओ, अब तो मैंने सोच लिया है ये घर आज हम कैसे भी करके खरीद के रहेंगे। मेरे बैंक अकाउंट में अभी सिर्फ पंद्रह हजार रुपए, पर आज, आज हम इतना पैसा कमाने वाले हैं कि हम ऐसे दस घर खरीद लें। चलो फटाफट से चलते हैं और इस अंकल को बताते हैं कि हम कितने खतरनाक हैं। चलो पर एक सेकंड, मैंने अंकल को बोल तो दिया मैं खरीदूंगा, पर ये घर 90 मिलियन का है, मैं लाऊंगा कहां से 90 मिलियन? वो तो मैंने सोचा ही नहीं, बस मैंने गुस्से में आके अंकल को बोल दिया। पर गाइस सर हमें कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा, कहीं ना कहीं से हमें बहुत सारा पैसा चाहिए ताकि हम ये खतरनाक सा डेजर्ट मैंशन खरीद पाए। क्या आपने देखा है कभी इतना बड़ा घर, वो भी पूरे के पूरे डेजर्ट में? मैंने तो कभी नहीं देखा। तो इसलिए हम इस घर को कैसे भी करके खरीद के रहेंगे, चाहे कुछ भी हो जाए। अगर आपके पास कोई आइडिया हो तो फटाफट से कमेंट करके बता देना बहुत सारे पैसे कमाने का। और अगर कोई भी आइडिया नहीं है तो फटाफट से गुड लक फ्रैंकलिन कमेंट कर दो ताकि मुझे कोई अच्छा सा आइडिया आ जाए। और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट से लाइक कर दो, क्योंकि हम वो घर खरीद के रहेंगे और आपके लाइक करने से हमारे चांसेस बहुत ही ज्यादा बढ़ने वाले हैं उस घर को खरीदने के। तो गाइस यार मैंने उस अंकल को बोल तो दिया कि हम बहुत सारा पैसा कमा के वो घर खरीदेंगे, पर मैं कहां से कमाऊं, कैसे लाऊं पैसा, मुझे तो बिल्कुल समझ ही नहीं आ रहा है। इसलिए मैं यहाँ पर बैठ चुका हूँ कि क्या पता मुझे कोई आइडिया आ जाए और उससे मैं बहुत सारे पैसे कमा सकूं, पर क्या करूं कुछ समझ नहीं आ रहा है।
अरे ये क्या चल रहा है यहाँ पर? और एक काइजर अभी आप देख सकते हो ये डॉल्फिन तो यहाँ पर पानी के बाहर आ चुकी है। मुझे इसको बचाना पड़ेगा। कैसे बचाऊं कैसे बचाऊं? इसके ऊपर पानी मारूं क्या? ये ले पानी। ये तो मर जाएगी। मुझे जल्दी जल्दी कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। क्या करूँ क्या करूँ क्या करूँ? रुक जाओ, अभी आते वक्त मैंने वहाँ पर एक जेसीबी देखा था। रुक जाओ, जल्दी से मुझे उसको लाना पड़ेगा। तो टेंशन मत ले डॉल्फिन, मैं आ रहा हूँ। तो काइजर हमें उस डॉल्फिन को जल्दी से जल्दी बचाना पड़ेगा। जल्दी चलते हैं। वो रहा जेसीबी मुझे यहाँ पर दिखा था। फटाफट चलते हैं। चलो इसके अंदर बैठ जाते हैं।
अरे तुम क्या कर रहे हो?
अरे तेरी अंकल चुप रहा हूँ। चलो फटाफट से इसके अंदर यहाँ पर बैठ जाते हैं और उस डॉल्फिन को जल्दी से बचा लेते हैं। डॉल्फिन तू टेंशन मत ले, आ रहा हूँ मैं तुझे बचाने। चलो फटाफट से इसको लेकर चलते हैं और उस डॉल्फिन को जल्दी से जल्दी बचा लेते हैं। उसके पास ज्यादा टाइम नहीं, वो कभी भी मर सकती है। जल्दी जल्दी चलो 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 फटाफट से। सामने वो रही हमारी डॉल्फिन, इसको फटाफट से डाल देते हैं पानी के अंदर। अपना ये नीचे करेंगे और चाप पानी में, और ये गई पानी में। तो गाइस यार अभी आप देख सकते हो हमने इस डॉल्फिन को यहाँ पर बचा लिया है। मुझे नहीं लगता ये मुझे मारेगी। चलो फटाफट से इसके पास चलते हैं। डॉल्फिन तुम टेंशन मत लो, तुम बिल्कुल सेफ हो। और एक सेकंड, ये क्या हो रहा है? क्या ये डॉल्फिन मर गई? ये धुआँ कैसे निकल रहा है? मुझे समझ नहीं रहा। अरे क्या हो रहा है यहाँ पर?
मेरे बच्चे, तुमने बहुत ही अच्छा काम किया, तुमने एक डॉल्फिन को बचाया। पर मैं तुम्हें बता दूं, मैं कोई डॉल्फिन नहीं था। मैंने देखा तुम तो बहुत ही परेशान हो, तुम्हें बहुत सारी प्रॉब्लम्स है, तो मैंने तुम्हारा टेस्ट लिया, क्या तुम लोगों की और जानवरों की मदद करोगे? तो तुमने मेरी मदद करके ये प्रूव कर दिया कि तुम सबकी मदद कर सकते हो, इसलिए मैं तुम्हारी मदद करने वाला हूँ।
अरे गाइस ये तो डॉल्फिन नहीं है, ये तो कोई जादूगर बाबा लग रहे हैं। और एक सेकंड, ये पानी में फ्लोट कर रहा है कि उड़ रहा है, समझ नहीं आ रहा।
मेरे बच्चे, मैं उड़ सकता हूँ, तैर सकता हूँ और बहुत कुछ कर सकता हूँ।
अरे पर आप मेरी कैसे मदद करोगे? अरे तो फिर मेरी मदद कर दो ना, मुझे बहुत सारा पैसा चाहिए।
मेरे बच्चे, मुझे पता है तुम्हें बहुत सारा पैसा चाहिए, पर उसके लिए तुम्हें मेरा एक काम करना होगा।
सब लोग मेरे से काम ही करवाते रहते हैं, फ्री में हेल्प नहीं कर सकते।
मेरा बच्चे, वो काम मेरा नहीं तुम्हारे लिए। अगर तुमने वो करा तो तुम इस लॉस सैंटोस के नहीं, इस पूरे वर्ल्ड के हजार साल में आज तक जितने जने पैदा हुए हैं उन सबसे अमीर हो जाओगे।
क्या सही में सबसे अमीर?
हाँ बच्चे, क्या तुम अमीर बनना चाहते हो?
हाँ, मुझे अमीर बनना है।
तो मेरे बच्चे मेरी बात सुनो, तुम्हें जाना पड़ेगा एक खतरनाक सी गुफा के अंदर, और उस गुफा में होती है बहुत खतरनाक चीजें, पर तुम्हें किसी से डरना नहीं है। और तुम्हें मिलेगा एक जादुई अंडा, उसको मेरे पास लाना है, और फिर तुम्हारे पास पैसा ही पैसा।
अरे क्या अंडे से ऑमलेट बनाओगे?
बच्चे, वो कोई मामूली अंडा नहीं है, जादुई अंडा है और वो तुम्हारे लिए पैसों का अंडा है, तो जाओ जल्दी लेके आओ।
अच्छा ठीक है, मुझे एड्रेस व्हाट्सएप कर देना, मैं जाता हूँ।
मेरे बच्चे, व्हाट्सअप नहीं चलता, यहाँ डायरेक्ट टेलीपोर्ट होता है।
और काइजर अभी आप देख सकते हो टेलीपोर्ट होके मैं कहीं तो आ चुका हूँ और मुझे लगता है यही वो गुफा है जिसके अंदर हमें जाना है उस खतरनाक से मैजिकल अंडे के लिए। तो चलो फटाफट से इसको खोलते हैं, पर ये खुलेगा कैसे? खुल जा सिम सिम। कोई पासवर्ड है क्या? हेलो वन टू थ्री फोर, खुल जा सिम सिम। मुझे लगता है इस पर कोई पासवर्ड है, हमें इसको उड़ाना पड़ेगा। फटाफट से यहाँ पर लगाते हैं बॉम्ब और पीछे मुड़ेंगे, थ्री टू वन बूम। तो काइजर अब ये गेट तो हमने खोल दिया है, पर अंदर जाने से पहले मुझे पता नहीं है कि यहाँ पर वो अंडा मिलेगा कि नहीं और मैं अमीर बन पाऊंगा कि नहीं। पर गाइस सर आप मुझे अमीर जरूर बना सकते हो, बस आपको कमेंट में बहुत सारे पैसे कमेंट करने हैं। अगर आप कमेंट करोगे वन थाउजेंड डॉलर्स तो मेरे बैंक अकाउंट में वन थाउजेंड डॉलर्स ऐड होने वाले हैं। अगर आप कमेंट करोगे दस लाख तो मेरे बैंक अकाउंट में दस लाख आ जाएंगे। और अगर आप कमेंट करोगे सौ मिलियन, जो कि कोई करता नहीं क्योंकि कोई भी नहीं चाहता मेरे पास सौ मिलियन हो, पर अगर आप करोगे तो मेरे पास सौ मिलियन डॉलर्स आ सकते हैं। तो जल्दी जल्दी बहुत सारे पैसे कमेंट कर दो ताकि मैं बहुत ही अमीर बन जाऊं। और आप जितने पैसे कमेंट करोगे उतने पैसे आपको भी मिल सकते हैं। तो जल्दी जल्दी कमेंट कर देना और अपन चलते हैं अंदर। एक सेकंड, ये क्या चीज है? ये तो एक बंदर है। अब ये बंदर यहाँ पर क्या कर रहा है?
मैं पाँच सौ साल में इसके अंदर बनता, बच गया मैं तो, भागो।
तो गाइस अभी आप देख सकते हो हम इस गुफा के अंदर जाते जा रहे हैं और यहाँ पर ये क्रेट्स किसने रखी है? इन क्रेट्स के अंदर वो अंडा भी हो सकता है, तो मुझे ढंग से देखना पड़ेगा। ये तो पूरी खाली पड़ी है, इधर कुछ नहीं है। एक सेकंड, अंदर से कुछ ना कुछ आवाज आ रही है, मुझे डर लग रहा है, पर नहीं मैं डर नहीं सकता, मुझे अंदर जाके उस अंडे को लाना है ताकि मैं बहुत ही अमीर बन सकूं। तो गाइस अभी तक आपने गुड लक फ्रैंकलिन कमेंट नहीं किया तो क्या कर रहे हो? जल्दी जल्दी कमेंट कर दो ताकि मेरे चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाए उस अंडे को ढूंढने के। एक सेकंड एक सेकंड, ये क्या चल रहा है यहाँ पर? ये लाल लाल क्या है? अब यहाँ पर होली कौन खेल रहा है? एक सेकंड, ये होली नहीं, ये तो खून है। ये तो बहुत ही खतरनाक लग रहा है मुझे। यहाँ पर खून किसने रख दिया? एक सेकंड, ये अंकल कौन है? हेलो अंकल, ये तो कुछ खतरनाक ही लग रहा है, मुझे इधर नहीं जाना चाहिए। ये अंकल इसी तरफ मरे हुए हैं, मुझे इधर जाना चाहिए। देखते हैं क्या वो अंडा हमें मिलेगा। अंडे कहां पर है तू? बाहर आजा, मुझे डर लग रहा है। तो गाइस अभी हम अंदर यहाँ पर जाते हुए जा रहे हैं और ये क्या सामने कुछ चमचमाता हुआ दिखाई दे रहा है। रुक जाओ रुक जाओ, देखते हैं कुछ आसपास तो नहीं है। मुझे लगता है यही अंडा है वो जो कि हमें लेके जाना है। अंडा तो ये लग रहा है, पर ये ग्रीन कलर का अंडा मैंने पहली बार देखा है और ये अंधेरे में क्या ही चमक रहा है। इसको अभी हमने यहाँ पर उठा लिया है।
हमारा अंडा वापस करो।
एक सेकेंड, ये क्या चीज है?
हमारा अंडा।
अरे ये कौन आ गया? जल्दी भागो जल्दी भागो। ये पता नहीं मेरा पीछा कौन कर रहा है। कौन है कौन है? वो लोग तो बहुत सारे मुझे जल्दी से यहाँ से निकलना चाहिए। मुझे पता था यहाँ पर कुछ ना कुछ तो गलत होना है। मुझे बहुत ही डर लग रहा है। जल्दी से ये अंडा लेके यहाँ से निकल लेते हैं। पहले ये खून, फिर वो बॉडी। अब ये खतरनाक से ज़ॉम्बी जैसे दिखने वाले लोग जल्दी जल्दी भाग के ऐसे निकल जाते हैं। पता नहीं मैं सही रास्ते पर जा रहा हूँ कि नहीं, पर मुझे यहाँ से जल्दी से जल्दी निकलना पड़ेगा। वो मेरे पीछे आ रहा है कि नहीं? मुझे तो लग रहा है बहुत ही तेज आ रहा है। मुझे यहाँ से जल्दी से भाग जाना चाहिए और बाहर जाने का रास्ता भी मुझे दिख चुका है। भागो भागो, जल्दी भागो। और ये थ्री टू वन मैं बाहर निकल गया। अब उनको बिल्कुल नहीं छोड़ने वाला। ये लो, आओ ना आओ ना, किसी को नहीं छोड़ूँगा। ये लो आरपीजी खाओ, कोई भी नहीं बचने वाला। जो भी अंदर होगा वो खत्म हो जाएगा। और गाइजर अभी आप देख सकते हो वो, वो खतरनाक सा अंडा हमें यहाँ पर मिल चुका है। चलो फटाफट सुन मैजिक बाबा के पास चलते हैं और उनको ये अंडा दे देते हैं। मैजिक अंकल मैजिक अंकल देखो मैं वो अंडा ले आया।
बहुत बढ़िया बच्चे, ये अंडा मेरे को दे दो।
मुझे तो लग रहा है अंकल इसको ऑमलेट बनाने वाले हैं।
बच्चे तुमने अपना काम कर दिया, अब बारी मेरा काम करने की। ओम क्रीम कोल्ड क्रीम, बताओ कौन सी चाहिए आइसक्रीम?
आइसक्रीम, चॉकलेट।
ये लो तुम्हारे लिए चॉकलेट कलर का घोड़ा।
घोड़ा? अरे मैं घोड़े का क्या करूँगा?
बच्चे ये कोई मामूली घोड़ा नहीं है, इसके ऊपर बैठ के तो देखो।
क्या ये मुझे लात मारेगा? अरे नहीं, लात तो नहीं मारा।
बच्चे ये एक जादुई घोड़ा है, ये तुम्हें अमीर बनाने वाला है।
अमीर? कैसे अमीर बनाएगा? ये तो नॉर्मल सा घोड़ा लग रहा है।
बच्चे ये नॉर्मल सा घोड़ा बिल्कुल नहीं है, तुम इसको लेकर जाओ और किसी भी चीज को छुओ, फिर देखो क्या होता है।
किसको छू? आपको छू लूं?
नहीं नहीं नहीं, मुझे मत छूना, किसी गाड़ी, लकड़ी, पत्थर, उनको छुओ।
अच्छा ऐसा है क्या? रुक जाओ, यहाँ पर ये डब्बा पड़ा है, इसको छू कर देखते हैं क्या होता है। वन टू थ्री। एक सेकंड एक सेकंड, उस डब्बे को क्या हो गया? अरे ये क्या, इस डब्बे के अंदर तो गोल्ड आ चुका है।
हाँ बच्चे, ये घोड़ा सबसे खतरनाक है, तुम इस घोड़े से किसी भी चीज को टच करोगे तो वो बन जाएगी गोल्ड की।
क्या सही में? ये तो बहुत ही ज्यादा खतरनाक पावर्स यहाँ पर हमें मिल चुकी है। तो काइजर अभी अभी आपने देखा मैंने उस डब्बे को टच करके गोल्ड का बना दिया और ये घोड़ा किसी भी चीज को गोल्ड का बना सकता है, ऐसा वो मैजिक अंकल बोल रहे हैं। तो चलो फटाफट से ट्राई करते हैं, क्या ये घोड़ा सही में इतना खतरनाक है? यहाँ पर तो मुझे कोई गाड़ी नहीं दिख रही। हमें ऐसी जगह जाना पड़ेगा जहां पर बहुत सारी गाड़ियां और उन गाड़ियों को टच करके हम बनाने वाले हैं गोल्ड कार्स। लेट्स गो, फटाफट से चलते हैं कार शोरूम पर। तो गाइस अभी आप देख सकते हो अभी हम पहुंचने वाले हैं खतरनाक से कार शोरूम पर।
अरे रुक जाओ रुक जाओ, ये घोड़ा कहाँ लेकर जा रहे हो?
अरे मुझे गाड़ियां खरीदनी है।
तुम्हारे जैसा गरीब जिसके पास एक स्कूटर भी नहीं है वो क्या गाड़ी खरीदेगा? निकल जाओ यहाँ से।
ये घोड़ा स्कूटर से भी खतरनाक है।
नहीं नहीं, तुम अंदर नहीं जा सकते।
तेरी ऐसे कहते थे, निकल यहाँ से, मैं तो अंदर जाऊंगा, आपको कोई दिक्कत है क्या?
अरे नहीं नहीं, जाओ जाओ जाओ।
तो चलो गाइजर अभी आप देख सकते हो हम लोग आ चुके हैं इस खतरनाक से कार शोरूम में और यहाँ पर उतर जाते हैं। मेरे घोड़े दो मिनट रुक जा।
बोलिए सर आपको क्या चाहिए?
मुझे मुझे चाहिए आपकी सबसे महँगी car.
क्या सबसे महँगी? अभी लाता हूँ। ये देखिए हमारी सबसे महँगी car only five million dollars.
Five million dollars वैसे तो बहुत ज़्यादा है पर आज मेरे साथ मेरा घोड़ा है तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली।
तो सर पैक कर दूँ? पेमेंट कैसे करोगे, कार्ड या कैश?
कार्ड या कैश नहीं, मैं पेमेंट करूँगा गोल्ड में। आजा मेरे घोड़े, तेरी बारी आ चुकी है। तो काइजर अब इस घोड़े को लेकर जाने वाले हैं और इन सारी गाड़ियों को भी हम यहाँ पर टच करने वाले हैं।
अरे सर हमारी गाड़ियों पे पोटी करोगे क्या?
अरे रुको रुको, अभी देखते रहो यहाँ पर क्या होने वाला है। सारी की सारी गाड़ी यहाँ पर टच कर दी। और एक सेकंड रुको, मेरी गाड़ी को भी तो टच करना है, ये भी टच। और गाइस अभी आप देख सकते हो यहाँ पर सारे की सारी गाड़ियाँ कन्वर्ट हो चुकी है गोल्ड में।
अरे ये तुमने क्या कर डाला, ये तो बहुत ही खतरनाक है।
तो अब देखो तुम्हारी सारी की सारी गाड़ियाँ गोल्ड में कन्वर्ट हो चुकी है। इसका मतलब अब तुम्हारी गाड़ियों की वैल्यू हो चुकी है हंड्रेड परसेंट प्लस। तो इसलिए ये गाड़ी हो चुकी है मेरे लिए फ्री।
हाँ सर ले लो ले लो, फ्री में ले लो।
चल मेरे घोड़े आजा। तो गाइस अभी आप देख सकते हो हमें एक खतरनाक सी गाड़ी बिल्कुल फ्री में मिल चुकी है क्योंकि मैंने उस शोरूम वाले की सारी गाड़ियों को गोल्ड में कन्वर्ट कर दिया है। ये घोड़ा तो सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है, इसकी शक्तियां बहुत ही ज्यादा पावरफुल है। अब गाइस इसकी पावर्स की मदद से जो वो घर था 90 मिलियन डॉलर्स का, जो कि हम नहीं खरीद पाए थे, वो अब हम खरीदने वाले हैं। उस अंकल ने हमें बोला था कि हम कभी भी वो घर खरीद नहीं सकते, पर अब हमारे पास इतना पैसा होने वाला है, इतना गोल्ड होने वाला है कि हम उस घर को 10 बार नहीं 100 बार खरीद पाएँगे। चल मेरे घोड़े फटाफट से चलते हैं उस घर पर। उससे पहले मेरे को एक और काम है। तो काइजर जो मैंने आपको काम बोला था कि हमें करना है वो था ये, हम हम जिस गाड़ी में इस घर को पहले देखने आए थे वो बहुत ही सस्ती थी, पर अब ये गाड़ी बहुत ज्यादा महँगी हो चुकी है क्योंकि ये पूरी की पूरी गोल्ड की हो चुकी है। इस खतरनाक सी गोल्ड की गाड़ी में हम वापस से जा रहे हैं अपनी राम प्यारी में। पहले ये पिंक कलर की थी, वो भी अच्छा लगता था, पर ये गोल्ड और भी ज्यादा अच्छा है। चलो फटाफट से उन अंकल के पास चलते हैं। कहाँ गया वो अंकल? और टकले ये देख मैं फिर से आ गया।
अरे तुम फिर से आ गए, तुम्हें समझ नहीं आता, मैं तुम्हें ये घर नहीं बेचूँगा पंद्रह हजार में।
पंद्रह हजार नहीं, मैं ये घर के तुझे पंद्रह करोड़ रुपए दूँगा।
क्या पंद्रह करोड़? कैसे?
बस ऐसे ही मेरा मन कर रहा था। चलो फटाफट से डिक्की में से निकाल के देता हूँ। ओह मैं तो लाना भूल गया, एक सेकंड, एक काम करो मेरे घोड़े फटाफट से इनमें से कोई सी भी गाड़ी को टच करके इसको दे दे।
अरे क्या बोल रही हो, गाड़ी को टच करना है?
अरे रुक जा, दो मिनट सब्र कर। और गाइस आप देख सकते हो हमारे घोड़े ने इस वाली गाड़ी को सेलेक्ट किया और ये पूरी की पूरी गोल्ड की हो चुकी है।
अरे ये क्या हो गया, ये तो असली गोल्ड है।
हाँ ये असली गोल्ड है और ये पंद्रह करोड़ से ज्यादा की गाड़ी हो चुकी है। अब चुपचाप लेके यहाँ से निकल लो।
ओके बाय बाय तो गाइस अभी आप देख सकते हो वो अंकल यहाँ से जा चुके हैं और ये खतरनाक सा घर हो चुका है हमारा। तो मेरे घोड़े फटाफट से इन तीनों गाड़ियों को भी गोल्ड का कन्वर्ट कर दे, जब तक हम देखते हैं हमारे इस घर में और क्या क्या हमें मिलने वाला है। और मुझे पता है यहाँ पर एक बढ़िया सी पार्किंग भी, तो फटाफट से पार्किंग में राम प्यारी को खड़ी कर देते हैं। और ये देखो पूरी की पूरी पार्किंग खाली है, पर आप एक दिन रुको, मैं इसमें इतनी गाड़ियां भरूंगा, इतनी गाड़ियां भरूंगा कि किसी ने देखा भी नहीं होगा। अब हमारे पास अनलिमिटेड पैसा यानी गोल्ड है, तो हम कुछ भी कर सकते हैं। तो गाइस आपका स्वागत है हमारे नए नए घर में। आप देख सकते हो ये कितना ज्यादा बड़ा है, ये बड़ा बड़ा सोफा, ये बड़ा सा किचन, यहाँ पर बड़ा सा डाइनिंग टेबल और ये हमारा खतरनाक सा सीक्रेट वाइन रूम, इसको बाद में देखेंगे। और यहाँ पर हमारा सीक्रेट वेपन शॉप, और यहाँ पर ये साथ में हमें पैसा भी मिलता है इस घर इस घर के साथ। और यहाँ पर हमारा खुद का प्राइवेट कसिनो भी है, यहाँ पर बैठ के हम गेम खेल सकते हैं। और अभी आपको लेकर चलता हूं सबसे खतरनाक जगह पर। बाकी घर तो नॉर्मली है, मतलब बेड्स है, किचन है, जो भी चीज होती है, पर ये ये किसी घर में नहीं होता। ये खतरनाक सा बॉलिंग रूम, इधर हम खुद की बॉलिंग कर सकते हैं। आप सब में से किस किस ने बॉलिंग करी है फटाफट से कमेंट करके बता दो। और यहाँ पे अपना बार भी है, और यहाँ पर हमारा प्राइवेट थिएटर भी है, यहाँ पर हम कोई सी भी मूवीज भी देख सकते हैं। ये तो सही में बहुत ही खतरनाक है, ये घर मुझे तो बहुत ही खतरनाक लगा। आपको कैसा लगा फटाफट से कमेंट करके बता दो। बाकी सब तो नॉर्मली है, जो रूम्स होते हैं वो रूम है, ऊपर वाले फ्लोर पर भी बहुत सारे रूम्स है। ये घर सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। और हमारे पास है ये इंडोर प्राइवेट स्विमिंग पूल, इसमें आराम से हम स्विमिंग कर सकते हैं अकेले अकेले। और यहाँ पर स्टीम करने का भी है, और साथ में हमारा बढ़िया सा बड़ा सा जिम भी है। तो नीचे वाले फ्लोर पर हमने सारी की सारी चीजें बना दी है। अब चलते हैं अपन देखते हैं ऊपर वाले फ्लोर पर क्या क्या है। तो फटाफट से अभी हम आ चुके हैं यहाँ पर ऊपर। यहाँ से जाते ही यहाँ की एंट्रेंस आ जाती है। अरे घोड़े जल्दी जल्दी सबका गोल्ड कर दे, टाइम नहीं है हमारे पास। और यहाँ पर हमारे पास बाकी के रूम्स है, जैसे कि यहाँ पर एक खतरनाक सा यहाँ पर एक खतरनाक सा मास्टर बेडरूम बहुत ही ज्यादा बड़ा है, और इसके जस्ट पास एक और बेडरूम। इतने सारे बेडरूम है, पर मैं यहाँ पर अकेला हूं। तो अगर आप सबको मेरे घर पर आना है तो आप आ सकते हो। फटाफट से कमेंट कर देना एड्रेस, तो मैं आपको एड्रेस भेज दूंगा, फिर मेरे घर पर आ जाना। और यहाँ पर एक और बड़ा सा पार्टी एरिया, यहाँ पर भी बालकनी बैठ के पार्टी कर सकते हैं, और यहाँ से डायरेक्ट नीचे जा सकते हैं। मुझे लगा था यहाँ से सीढ़ियां हैं, पर यहाँ पे सीढ़ियां नहीं है, कोई बात नहीं, लगवा देंगे। और यहाँ पर ये बड़ा सा स्विमिंग पूल है, और सामने एक खतरनाक सी बड़ी सी लेक, यहाँ पर पार्टी कर सकते हैं, यहाँ पर पार्टी कर सकते हैं, हर जगह इस घर में पार्टियां कर सकते हैं। और गाइसर यहाँ से ऊपर जाने का एक शॉर्टकट भी है, यहाँ से जाओ और इधर से डायरेक्ट चले जाओ। तो गाइसर आप फटाफट से कमेंट करके बताओ घर आपको कैसा लगा। और आप देख सकते हो हमारे घोड़े ने सारी गाड़ियों को गोल्ड का कन्वर्ट कर दिया है। फटाफट से ये गोल्ड की जी वैगन चलाई जाए। क्या आपने कभी गोल्ड की कोई गाड़ी चलाई है? फटाफट से कमेंट करके बता दो। ये तो सही में बहुत ही ज्यादा पावरफुल और खतरनाक लग रही है।
तो गाइस यार फटाफट से कमेंट करके बताना हमारा घर आपको कैसा लगा। मुझे तो बहुत ही ज्यादा खतरनाक लगा। और ये तो सिर्फ एक ही घर है, अगर आपको देखने हमारे बाकी के 99 घर तो फटाफट से कमेंट करके बताना, क्योंकि मैंने सोच लिया है मैं तो 100 के 100 घर खरीद के रहूंगा, क्योंकि हमारे पास अनलिमिटेड घोड़ा है, क्योंकि हमारे पास अनलिमिटेड गोल्ड है, क्योंकि हमारे पास ये खतरनाक सा घोड़ा है। तो गाइस आज की वीडियो से इतना ही। अगर आपको आज वीडियो तो लाइक कर देना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर देना, पता नहीं की वीडियो फटाफट से कमेंट करके बता दो। और गाइस Instagram और discord डिस्क्रिप्शन पे वापस जाके जॉइन फॉलो करना। और हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।